नमस्कार, प्रणाम। मैं Khesari Lal Yadav, आप सबका बेटा, आप सबका भाई, सबको प्रणाम कर रहा हूँ। और कल हमारे छोटे भाई का तिलक था, उसमें हम लोग बहुत सारे भाई गए थे। मैं रांची से गया था उस भाई के लिए, सोनू पांडे के लिए। और आज मैंने एक अपना इंटरव्यू देखा, मुझे खुद ही हंसी आ रही है कि शायद अब हम लोग को इंटरव्यू नहीं देना चाहिए, बंद कर देना चाहिए, क्योंकि हम बोलते कुछ और हैं और छोटा सा क्लिप कोई काट कर डाल देता है, उसके लिए हम बदनाम हो जाते हैं। एक किसी न्यूज़ रिपोर्टर ने मुझसे कुछ पूछा था कि राम मंदिर का क्या होना चाहिए, तो मैंने इसमें बोला है कि राम मंदिर ऐसा नहीं कि नहीं बनना चाहिए, मैं उसके खिलाफ नहीं हूँ, और मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि राम मंदिर नहीं बनना चाहिए। मैंने इतना ही बोला, तब तक उसने उतना बात डाल दिया है, उसके आगे के पीछे की चीज़ें नहीं डाला। और ऐसा नहीं कि मैं राम मंदिर को और अपने आस्था को मैं खुद ठेस पहुंचाने वाला हूँ, ऐसा नहीं है। मेरा मानना यह है कि जब भी चुनावी मुद्दा आता है तब राम मंदिर के और बाबरी मस्जिद के मुद्दे आते हैं, तो वहाँ पे दोनों चीज़ें बने या नहीं बने वो तो कानून फैसला करेगा, मैं कौन होता हूँ, और मेरा कोई अधिकार नहीं बनता कि मैं इस चीज़ पे डिसीजन लूँ कि हाँ ये नहीं होना चाहिए, वो नहीं होना चाहिए। मैं बहुत बड़ा नहीं हूँ, उसके लिए कानून है, क्या होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए। अगर बनना होता नहीं बनना होता तो अब तक बन गया होता। हर पाँच साल पे ये मुद्दा उठता है और हम जनता को डिस्टर्ब होती है, हमको प्रॉब्लम होती है। हमारे भाई लोग चाहे वो हिंदू हो या मुसलमान हो, आपस में लड़ते हैं भिड़ते हैं। ये मेरा मुद्दा था। आरक्षण का मैंने बात की, उन्होंने बोला कि आरक्षण का क्या मुद्दा है। मैंने साफ साफ बोला कि अगर एक ब्राह्मण कुल का आदमी, एक राजपूत कुल का आदमी, एक यादव कुल का आदमी, एक हर जिसको ज़रूरत है, जिसको खाने का नहीं है, आरक्षण उसको मिलना चाहिए। तो मैं एक राजनीतिक वाला आदमी नहीं हूँ भाई। मेरे से अगर किसी ने सवाल किया तो मैंने उसका उदाहरण दिया, मैंने जवाब दिया। मैंने बोला कि वहाँ कॉलेज भी बनना चाहिए, क्योंकि राम मंदिर के पास इतनी सारी ज़मीन है कि वहाँ कॉलेज भी बनेगा, हिंदू के भी बच्चे पढ़ेंगे, मुसलमान के भी बच्चे पढ़ेंगे। वहाँ पे उस ज़मीन में एक हॉस्पिटल भी बनना चाहिए ताकि हिंदू का भी इलाज हो, मुसलमान का भी इलाज हो, हर आदमी का इलाज हो। उसके लिए लड़ाई नहीं होना चाहिए। हमारे घर में आस्था है, हमारे मन में आस्था है, किसी मंदिर और किसी मस्जिद में आस्था नहीं होती है। लेकिन हाँ, जिसकी जो जगह है उसके लिए कानून है, कानून व्यवस्था है, और हम कानून है नहीं, हम एक आम नागरिक हैं आप सब की तरह, आप सबके भाई हैं। और राम जिसके वंशज हैं हम लोग, जिस राम को मैं भी मानता हूँ, जिसकी जो स्थान है उसको मिलना ही चाहिए। मैं उसके लिए कभी खिलाफ नहीं कर सकता। लेकिन कुछ मीडिया वाले भाई हमारे करते क्या है कि हम जो शब्द बोलते हैं वो पूरा शब्द तो नहीं डालते, छोटा सा क्लिप एक ऐसा डाल देते हैं जिससे लोगों को लगता है कि नहीं हमने गलत कर दिया है। वो बाकी सारी चीज़ें आप सुनेंगे तो आगे पीछे की कुछ चीज़ों को जोड़ते हैं वो, और जो विवादित होता है उसको जोड़कर दुनिया के नज़र में आपको विलेन बना देते हैं ये लोग।
तो मेरा मानना है कि हर आदमी को, हम एक इंसान हैं और एक इंसान को इंसानियत से जीने का हक है और हर आदमी राम मंदिर बनाने के लिए हम भी ऐसा नहीं कि हम भाग रहे हैं कि राम मंदिर नहीं बनना चाहिए, हम समर्थन करते हैं राम मंदिर का, लेकिन मेरा मानना है कि उसके लिए लड़ाई झगड़े ना हो। हम पब्लिक, आम नागरिक उसके लिए लड़ाई ना करें, झगड़े ना करें। जिसका जो स्थान है, भगवान राम का अयोध्या में जन्म हुआ था, हम तो खुद ही रामायण महाभारत गाते हैं तो हमें भी पता है, लेकिन वहाँ बिल्कुल बनना चाहिए। मैं कहाँ कह रहा हूँ कि नहीं बनना चाहिए, बनना चाहिए, लेकिन उसके लिए विवाद नहीं होना चाहिए, एक दूसरे को लड़ना नहीं चाहिए, जिसकी जो स्थान है उसको मिलना चाहिए। मैंने लड़ाई के खिलाफ किया था कि हम आम नागरिक, हिंदू चाहे वो मुसलमान हो, हर आदमी की इंसानियत और हम में तुम में खड़े खम में घट घट व्यापे राम, ईश्वर हर जगह है। हमें मानने की ज़रूरत है कि ईश्वर को हम कहाँ ढूंढ रहे हैं, लेकिन जिसकी जो जगह है वो उसके लिए मैं भी समर्थन में हूँ। लेकिन कुछ हमारे मीडिया भाई लोग कुछ चीज़ों को काट के और उसको विवादित बना देते हैं, इसीलिए मैं यूट्यूब पे अपने चैनल को चलाने के लिए बहुत सारी चीज़ों को, छोटी छोटी चीज़ों को, क्लिप को काटते हैं और वहाँ वो डाल देते हैं, जिसमें उसमें अगला आदमी विलन बन जाता है। इसीलिए मैंने इंटरव्यू देना बंद कर दिया अब कि नहीं यार, आपको लाइव चलाना है, लोगों के साथ लाइव करना है तो आप कहिए मैं इंटरव्यू देता हूँ, बातें करता हूँ, लेकिन छोटी छोटी चीज़ों को आप काटते हैं और काट कर डाल देते हैं, उसमें लोगों को लगता है कि नहीं हम गलत कर गए हैं। तो इसलिए आप लोग बिल्कुल इस सब चीज़ों पे ध्यान ना दें, क्योंकि कुछ चैनल ऐसी होती है जिनको सिर्फ अपने चैनल चलाने से मतलब है, किसी को दोषी बना देना है। तो वहाँ पे एक कॉलेज भी बनना चाहिए जिससे हिंदू मुसलमान का भी बच्चा भाईचारा की तरह पढ़ के निकले, आईपीएस अफसर बने, अपने देश का नाम रोशन करें। क्योंकि राम के धरती से जब एक कोई आदमी निकलेगा तो हम भी कह सकते हैं कि नहीं, हमारा, हम अपने राम के धरती से आए हैं, वहाँ पढ़े हुए हैं। मेरा मानना वहाँ है। जब एक हॉस्पिटल भी बनना चाहिए उस अगल बगल जगह में जहाँ पे किसी का इलाज होकर निकले तो दुनिया कहे कि हाँ हम राम के धरती से अच्छे होकर आए हैं, हम अल्लाह के धरती से अच्छे होकर आए हैं। तो मेरा मानना वो था कि हमें विवाद नहीं करना है, एक दूसरे को मारना काटना नहीं, एक दूसरे को आस्था को ठेस नहीं पहुंचाना है, क्योंकि सबसे पहले हम अगर इस दुनिया में हैं तो एक इंसान है और इंसान इंसान के काम आता है। तो इसलिए मेरा मानना था, उसमें किसी ने एक छोटा सा क्लिप डाल दिया मेरा कि राम मंदिर नहीं बनना चाहिए, जैसे मैं अभी बोल रहा हूँ, लेकिन इसी बात को लोग छोटा सा काट के डाल देंगे और उसमें मुझे दोषी बना देंगे। तो कुछ लोग हैं, तो इस बात को आप लोग को बिल्कुल ध्यान है कि उनको अपना चैनल चलाना है, सब्सक्राइब पाना है उनको, तो इसलिए आप लोग को बिल्कुल देखना चाहिए कि हाँ अगला आदमी, ऐसा तो नहीं कि मैं हिंदुस्तान से अलग हूँ और मुझे राम जी के बारे में पता नहीं है, मैं ऐसे कैसे बोल दूंगा कि राम मंदिर नहीं बनना चाहिए। बिल्कुल बनना चाहिए, जिसकी आस्था है, सबको अपने आस्था से प्यार है, हमें भी अपनी आस्था से प्यार है, लेकिन आस्था के साथ साथ हमें मन में आस्था होना चाहिए। किसी पत्थर में आस्था हम ढूंढते हैं, ज़रूर ढूंढना भी चाहिए, हम पत्थर को पूजते भी हैं, लेकिन उसके साथ साथ इंसान भी एक आस्था है कि तो क्योंकि इंसान को हम पल भर के लिए अगर हेल्प कर देते हैं तो पल भर के लिए ईश्वर उसके मन में बन जाते हैं। और हमें एक दूसरे का मदद करना चाहिए, हेल्प करना चाहिए, यानी नहीं कि हम एक दूसरे को काटें, मारें, गाली दें, गलौज करें, किसी के आस्था को ठेस पहुंचाएं, ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए किसी को। और बिल्कुल वहाँ राम मंदिर में बनना चाहिए और उसके लिए लड़ाई नहीं होनी चाहिए। मेरा मानना यहाँ था कि वहाँ पे ऐसा बनाओ कि भाई वहाँ एक हॉस्पिटल भी बनाओ, जिसकी वजह से वहाँ पे बहुत सारे लोग इलाज करके आए तो दुनिया कहे कि मैं राम के धरती से अच्छा होकर आया हूँ, मैं राम के धरती से पढ़ के आया हूँ, तो मैं आईपीएस बना हूँ, मैं ये बना हूँ, मैं वो बना हूँ। तो मेरा मानना यहाँ था। लेकिन प्लीज़ भाई मीडिया वाले आप लोग प्लीज़ ऐसा मत करिए। आप अगर इंटरव्यू किसी के चलाते हैं तो पूरा इंटरव्यू दुनिया को दिखाइए, ताकि उनको सच्चाई पता चले कि हमने बोला क्या है। और उसके लिए आप लोग कुछ भी काट के, छोटा सा क्लिप काट के रो डालते हैं, आ उसमें बदनाम वो आदमी होता है जिसने कुछ कहा ही नहीं। तो आप लोग फालतू में सफाई देते हैं, इसलिए अब इंटरव्यू देना मैं भी बंद कर दिया हूँ कि अब इंटरव्यू कोई किसी को नहीं देना है मुझे, क्योंकि अगर आप वो लाइव चलाते हैं तो मैं इंटरव्यू दूंगा। तो इसलिए आप लोग प्लीज़, मैं अपने जनता, अपने भगवान जो जिसको मैं ईश्वर मानता हूँ, मैं तो ईश्वर आप सबको ही मानता हूँ, अपने जनता को ही मानता हूँ, आपके अंदर ही मेरी जीवन है। लेकिन ये कुछ मीडिया भाई लोग आपके बीच में ही ऐसी गलतफहमी पैदा कर देते हैं कि वहाँ हमें दोषी बना देते हैं। तो प्लीज़ मेरा ऐसा कोई लेना देना नहीं था कि हमारा मंदिर नहीं बनना चाहिए, बिल्कुल बनना चाहिए। आस्था को मैं ठेस पहुंचाने का अधिकार मुझे नहीं है, उसके लिए कानून व्यवस्था है, कानून व्यवस्था खुद अपना काम कर रही है। किसको कहाँ रहना चाहिए कानून को पता है, हम कोई जज नहीं है, हम पढ़े लिखे भी बहुत कम है, हमें जितना आता है जो मन में होता है वो चीज़ों को बोलते हैं। लेकिन मीडिया वाले भाई कुछ अलग ही उसका रूप देकर आप सबके बीच में दिखा देते हैं और आप लोग को लगता है कि नहीं वो आदमी दोषी है। ऐसा कुछ नहीं है, मेरा मानना वो नहीं था। मैंने बोला था कि राम, ये मैं नहीं बोल रहा हूँ कि राम मंदिर नहीं बनना चाहिए, इतना ही उसने काट दिया। मैं बोल रहा हूँ कि राम मंदिर बनना चाहिए, लेकिन हाँ उसके लिए लड़ाई झगड़ा ना हो, हिंदू मुस्लिम भाइयों को एक लड़ाया नहीं जाए, क्योंकि सब इंसान है और इसी धरती पर रहना है। और जब हम जिंदा ही नहीं रहेंगे तो ना हम बाबरी मस्जिद देख पाएंगे और ना ही राम मंदिर देख पाएंगे। तो एक दूसरे को जिंदा रहना ज़रूरी है, एक दूसरे का सम्मान करना चाहिए हम अगर इस धरती पे आए हैं तो। बस मेरा मानना यही है, ईश्वर हमारे मन में होना चाहिए। ईश्वर मंदिर में होता ज़रूर है, लेकिन हमारे मन में नहीं होगा तो शायद हम आस्था को अच्छे से पूज नहीं पाएंगे। तो सबको मन में रखकर और जीवन चलाना है। और तो इसलिए अपने जीवन को बस एक प्रेम के दिशा में लेकर जाइए, आस्था के नाम पे खुद से मत लड़िए आप सब। और जिसका जो जगह है उसके लिए कानून व्यवस्था है, क्या होगा क्या नहीं, लेकिन जब चुनाव आता है तभी राम मंदिर का मुद्दा आता है। इसलिए मुझे किसी ने पूछा, जब मीडिया ने पूछा तो मैंने बताया कि हाँ सब बनना चाहिए, हिंदू का भी आस्था कमज़ोर ना हो, एक मुसलमान भाई का भी आस्था कमज़ोर ना हो, तो हर आदमी एक इंसान के रूप से देखे तो कोई भी चीज़ बुरा नहीं है। हर आदमी की जगह अपनी पता है, ईश्वर भी जानता है कि हमें मन में, और ईश्वर कभी ने नहीं कहा है कि मेरे लिए आप लड़िए और झगड़ा करिए। तो बस हमें यही देखकर अपनी सलीनता के साथ अपने जीवन को चलाना है। तो प्लीज़ आप लोग इस बात को बिल्कुल अनाथा मत लीजिए कि मैंने कोई गुनाह किया है। किसी किसी आदमी ने बस वो छोटा सा क्लिप काट के डाल दिया है और उसके लिए इतनी सारी विवाद हो रही है। आगे पीछे बहुत सारी चीज़ें हुई है। वो इंटरव्यू मैंने कम से कम डेढ़ घंटा दिया है मैंने, उस इंटरव्यू में मैंने बहुत सारी बातें बोली, लेकिन उसने उतना ही डाला है। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि प्लीज़ आप सब, आप लोग मेरे भाई हैं। अभी छोटी छोटी चीज़ों पे यूट्यूब चलाने वाले भाइयों के ऊपर आप सब ध्यान मत दीजिए। इसलिए सबको अपना स्थान पता है, ईश्वर को जहाँ रहना है वो रहेंगे, हमारे मन में रहें तो ज़्यादा बेटर है। इसलिए खुद अपना ख्याल रखिए और अपने आप को बचाइए, क्योंकि आपके पीछे अपना परिवार होता है। हम किसी के, हम राम मंदिर के पीछे अपना जान दे देंगे, लेकिन उसके पीछे परिवार भी है। जान देने की ज़रूरत हमें नहीं है, उसके लिए कानून व्यवस्था है। हम एक दूसरे को गलत ना करें, एक दूसरे को बोले ना। तो इसलिए मैंने उसमें बहुत सारी बातें बोली है, और मैं राम के बारे में बोला हूँ, रहीम के बारे में भी बोला हूँ, अल्लाह के बारे में बोला हूँ, लेकिन उसने छोटा सा एक छोटा सा क्लिप लिख के डाल दिया है, इसलिए, और काट के डाला है और उसी पे विवाद लग रहा है। तो प्लीज़ आप लोग इस सब चीज़ों पे थोड़ा सा वर्क करिए। आपको खुद ही देखना है कि हाँ ये आदमी ऐसे कैसे बोल सकता है। मैं बिल्कुल नहीं बोल सकता, मुझे भी पता है सबकी अहमियत, इसलिए आप लोग खुद ही समझदार हैं, तो इस चीज़ को बिल्कुल ध्यान रखिए। लव you all और दिल से thank you. आप लोगों ने दबंग सरकार को इतनी मोहब्बत दी, दे रहे हैं, उसके लिए सबको दिल से thank you, ढेर सारा प्यार।